दर्शकों, मैं आपको आज दिनांक 30 मार्च 2024 वार शनिवार, हिंदी मास चैत्र कृष्ण पक्ष तिथि पंचमी ऋतु बसंत ऋतु विक्रम संवत 2080 का राशिफल बताने जा रहा हूं। आज नक्षत्र अनुराधा और आज चंद्रमा वृश्चिक राशि में रहेगा तथा सूर्य मीन राशि में रहेगा। राहु काल का समय आज प्रातः नौ बजकर इक्कीस मिनट से लेकर प्रातः दस बजकर चौवन मिनट तक रहेगा, जो कि कोई भी शुभ कार्य करने के लिए अच्छा नहीं मानते हैं। राहु काल के समय कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। जो अभिजित मुहूर्त आज दोपहर बारह बजकर दो मिनट से लेकर बारह बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा, जो कि किसी भी नए कार्य को प्रारंभ करने के लिए अति उत्तम व शुभ माना जाता है। दर्शकों, मैं आपको राशिफल के अंत में बताने वाला हूं कि शनिवार के दिन घर से यात्रा के लिए निकलें तो क्या खाकर निकलें, जिससे कि आपकी यात्रा मंगलमय हो और आपका दिन शुभ हो। आज शनिवार के दिन कौन सी यात्रा करने से बचें और कौन सी दिशा में हम यात्रा करने जाएं जो कि हमारे लिए शुभ रहेगी। आज कौन से देवी देवता भगवान को पूजने की अधिक मान्यता है। शनिवार के दिन कौन सी वस्तु दान करें तथा पूजा करते समय कौन से रंग के वस्त्र पहनें एवं अपनी कार्य सिद्धि के लिए आज भगवान के सामने कौन से मंत्र का जाप करें एवं हम शनिवार का व्रत रखें तो व्रत में क्या खाएं और क्या नहीं खाएं, यह सब जानने के लिए आप हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहें। अगर आपने अभी तक हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। दर्शकों, हम यह राशिफल का वीडियो अनेकों पंचांगों का संग्रह करके तथा राशि ज्योतिष शास्त्र के आधार पर राशिफल का वीडियो तैयार करते हैं। दर्शकों, आप अपना राशिफल सुनने के बाद हमारा मनोबल बढ़ाने के लिए एक पॉजिटिव सकारात्मक कमेंट जरूर करें, जिससे कि हमारा और हौसला बुलंद हो। राधे राधे, जय श्री राधे। meshrashi, जिनके नाम का पहला अक्षर आ, ला, ई से शुरू होता है, पॉजिटिव क्या रहेगा? समय अनुकूल है, ज़्यादातर काम थोड़ी कोशिशों से ही पूरे हो जाएंगे। परिवार के साथ धार्मिक यात्रा का आयोजन हो सकता है। मेहनत के नतीजे आने वाले दिनों में अनुकूल होंगे। दिनचर्या आपकी व्यस्त रहेगी। नकारात्मक क्या रहेगा? नेगेटिव, अतिरिक्त अनावश्यक खर्चे आपको परेशान भी कर सकते हैं। कुछ समय बच्चों के साथ भी अवश्य व्यतीत करें, इससे उनमें सुरक्षा की भावना आएगी। समय के अनुसार अपने व्यवहार में भी बदलाव लाना जरूरी है। व्यवसाय में व्यवसाय संबंधी अपनी योजनाओं के फलीभूत होने का समय आ गया है। इस समय नए अवसर भी सुलभ होंगे। अपनी योजनाओं तक ही सीमित रखें। कोई भी किया गया व्यवसायिक निवेश भविष्य में लाभदायक साबित होगा। प्रेम संबंधों में परिवार में उचित तालमेल और व्यवस्थ व्यस्तता आपको भावनात्मक तथा मानसिक रूप से खुशी प्रदान करेगी। युवा वर्ग में प्रेम प्रसंगों में पढ़कर अपने अध्ययन और करियर के साथ खिलवाड़ न करें। स्वास्थ्य स्वास्थ्य में क्या रहेगा? गिरने अथवा वाहन द्वारा चोट लगने जैसी आशंका बन रही है। अत्यधिक मेहनत व भागदौड़ की वजह से ब्लड प्रेशर संबंधी समस्या बढ़ सकती है। आपका भागशाली रंग जामुनी है और भागशाली अंक पाँच है। अब हम बात करते हैं वृष राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर बा, वा, उ, ए से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? आपके उचित प्रयास और आत्मविश्वास से मनचाहे कार्य समय पर पूरे हो जाएंगे। आपकी संवेदनशीलता पर परिवार की व्यस्तता को भी उचित बनाकर रखेगी, व्यवस्था पर उचित बनाकर रखेगी। युवाओं का अपने किसी खास हुनर को दूसरों के समक्ष लाने का मौका है। नकारात्मक क्या रहेगा? वृष राशि वालों के लिए किसी भी तरह की उधारी अथवा लेन देन करना नुकसानदायक रहेगा। आपके कुछ नज़दीकी लोग भी आपके कार्यों में रुकावट डालेंगे, अवरोध उत्पन्न करेंगे। इस समय कामकाज तथा पारिवारिक जिम्मेदारियों के बीच तालमेल बिठाना बहुत बड़ी चुनौती होगी। व्यवसाय में व्यवसायिक पार्टियों के साथ संपर्क मजबूत होंगे, लेकिन लेन देन के मामलों में बहुत ही सावधानी बरतने की ज़रूरत है। इस समय नेटवर्किंग और सेल्स के संबंधित कार्यरत लोगों के लिए समय अनुकूल है। शेयर्स और तेजी मंदी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग मुनाफा कमाएंगे। प्रेम संबंधों में पारिवारिक सदस्यों के बीच बेहतर बेहतरीन सामंजस्य रहेगा। घर में कोई मांगलिक आयोजन संबंधी योजना भी बनेगी। अब आपका स्वास्थ्य में क्या रहेगा? आज स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही करना उचित नहीं है। अपना ध्यान रखें। योगा मेडिटेशन करना आपका स्वास्थ्य के लिए बहुत ही शुभ रहेगा, अच्छा रहेगा। आपका भाग्यशाली अंक रंग जो है का बादामी है और भाग्यशाली अंक आपके लिए आज तीन है। मिथुन राशि वालों के लिए क्या रहेगा? जिनके नाम का पहला अक्षर का, छा, घ, हा से शुरू होता है, पॉजिटिव क्या रहेगा? इस समय ग्रह की स्थिति आपके मनोबल और आत्मविश्वास को मजबूत कर रही है। किसी भी विपरीत परिस्थिति का समाधान पाने में आप सक्षम रहेंगे। घर में किसी प्रकार के धार्मिक कार्यक्रम के आयोजन संबंधी योजना बनेगी। अपने आसपास के वातावरण में आपका प्रभुत्व बना रहेगा।
नकारात्मक क्या रहेगा आपके लिए? आज कभी-कभी ऐसा भी महसूस होगा कि मेहनत की अपेक्षा परिणाम अनुकूल नहीं मिल रहे हैं, परंतु यह सिर्फ आपका वहम है। धैर्य और संयम से आप समस्या को काबू में कर लेंगे। घर परिवार के कार्य में अत्यधिक व्यस्तता कारण आप स्वयं पर अधिक ध्यान नहीं दे पाएंगे। व्यवसाय में कोई भी व्यवस्था एक निर्णय लेते समय किसी अनुभवी व्यक्ति से सलाह मशवरा अवश्य करें। एक गलत निर्णय आपके लाभ को हानि में बदल सकता है। साथ ही लॉटरी, शेयर्स आदि जैसे कार्यों में अपना पैसा न लगाएं। सरकारी सेवारत लोगों के ऊपर कोई महत्वपूर्ण अथॉरिटी आ सकती है। प्रेम संबंधों में, वैवाहिक संबंधों में मधुरता रहेगी। मित्रों से मेल मुलाकात तनाव भरे दिन से राहत प्रदान करेगी। और आपका स्वास्थ्य आज ब्लड प्रेशर या चोट लगने जैसी स्थितियां बन रही हैं। अपने आवेग व क्रोध पर नियंत्रण रखें। आपका भाग्यशाली रंग आसमानी है और भाग्यशाली अंक पाँच है। अब हम बात करते हैं कर्क राशि वालों के, जिनके नाम का अक्षर डा, हा, हे से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? काफ़ी समय बाद किसी प्रिय संबंधी से मिलने का अवसर मिलेगा तथा आपसी मुलाकात खुशी और उमंग भरी रहेगी। सोसाइटी तथा सामाजिक गतिविधियों के लिए भी समय निकालना आपके मान सम्मान को बढ़ाएगा। विद्यार्थी अपनी पढ़ाई को लेकर सजग रहें। नकारात्मक क्या रहेगा कर्क राशि वालों के लिए? किसी भी नकारात्मक गतिविधि में घबराने की बजाय उसका समाधान ढूंढने का प्रयास करें। आपकी कोई महत्वपूर्ण वस्तु के खोने पर या चोरी होने जैसी आशंका बन रही है, अपनी चीज़ों को संभाल कर खुद रखें। व्यवसाय में बिजनेस संबंधी महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट से व्यस्तता ज़्यादा रहेगी। बाहरी कामों को नज़रअंदाज न करें। आप इसमें अतिरिक्त कार्यभार की वजह से परेशान हो सकते हैं। दूसरों की मदद से नुकसान हो सकता है। प्रेम संबंधों में दाम्पत्य जीवन मधुर रहेगा। लव पार्टनर के साथ अकारण ही किसी बात को लेकर मनमुटाव जैसी स्थिति बन सकती है। स्वास्थ्य में स्वास्थ्य संबंधी नियमों का उल्लंघन करने से आप भी मुसीबत में पड़ेंगे, इसलिए सावधान रहें। अपना नियमित चेकअप करते रहें। आपका भाग्यशाली रंग नीला है और भाग्यशाली अंक आठ है। अब आगे हम बात करते हैं सिंह राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर माँ टा से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा सिंह राशि वालों के लिए? किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति के साथ मुलाकात लाभदायक रहेगी। साथ ही आपके व्यक्तित्व में भी सकारात्मक परिवर्तन आएगा। युवाओं को भविष्य संबंधी क्लास योजना में किए गए प्रयास में उचित सफलता मिलेगी। विदेश जाने के लिए प्रयासरत लोगों को खुशखबरी मिल सकती है। नकारात्मक क्या रहेगा आज?
कोई रिश्तेदार पीठ पीछे आपके लिए अफवाह फैला सकते हैं, परंतु अपने गुस्से पर कंट्रोल करके शांतिपूर्ण तरीके से काम लें तो परिस्थितियाँ ठीक हो जाएंगी। पारिवारिक मामलों में भी ज़्यादा टोका टाकी न करें। व्यवसाय में अपने व्यावसायिक संपर्क सूत्रों को और अधिक मजबूत करें। मार्केटिंग संबंधी काम बढ़ाएं, भविष्य में फायदेमंद साबित होने वाले हैं। नौकरी पेशा व्यक्ति को अपने काम में ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। समय पर कोई टारगेट पूरा न होने से तनाव रहेगा। प्रेम संबंधों में पारिवारिक वातावरण सुखद रहेगा। विवाहित प्रेम संबंधी बदनामी का कारण बन सकते हैं, सावधान रहें। स्वास्थ्य, तनाव, अवसाद व मौसमी बीमारियों से थोड़ा बचकर रहें। अपनी दिनचर्या और खान पान को व्यस्त व्यवस्थित रखें। भाग्यशाली रंग आपका हरा है और भाग्यशाली अंक आपका पाँच है। अब हम आगे बात करते हैं कन्या राशि वालों के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर पा, ठा, णा, टा से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? अपने कार्यों को व्यवस्थित रूप से पूरा करने का प्रयास करें, इससे आपको अपनी मेहनत के उचित परिणाम हासिल होंगे। व्यवसायिक व्यवहारिक दृष्टिकोण रखें। नज़दीकी मित्रों का बेहतरीन योगदान मिलेगा। जो लोग आपके खिलाफ थे वे आपके पक्ष में आएंगे। नकारात्मक क्या रहेगा? आज पैसे के लेन देन को लेकर आपसी संबंध खराब न करें। धैर्य और संयम रखना जरूरी है। जल्दबाजी से काम बिगड़ भी सकते हैं। मानसिक शांति और सुकून के लिए आध्यात्म और मेडिटेशन जैसी गतिविधियों में भी कुछ समय व्यतीत करना उचित रहेगा। व्यवसाय में, कारोबार में ज़्यादा सुधार की उम्मीद नहीं है। व्यवसायिक प्रतिष्ठान में कोई भी नया काम शुरू करने से पहले किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह अवश्य लें। आप इसमें किसी के साथ मनमुटाव की स्थिति बन सकती है। बेहतर होगा कि अपने कार्यों में ही मग्न रहें। प्रेम संबंधों में, वैवाहिक संबंधों में आपसी प्रेम और सामंजस्य बना रहेगा। प्रेम संबंधों में भी प्रगाढ़ता रहेगी। स्वास्थ्य में आपके लिए शारीरिक और मानसिक थकान से राहत पाने के लिए कुछ समय आने अपने मन मुताबिक तरीके से भी जरूर व्यतीत करें। आपका भाग्यशाली रंग केसरिया है और भाग्यशाली अंक सात है। तुला राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर रा ता से शुरू होता है, पिछले कुछ समय से चल रही थकान भरी दिनचर्या से राहत पाने के लिए आज मन मुताबिक तरीके से दिन व्यतीत करेंगे। साथ ही नज़दीकी मित्रों के साथ मनोरंजन संबंधी आमोद प्रमोद में समय व्यतीत होगा। बच्चे की किलकारी से संबंधित कोई शुभ सूचना भी मिल सकती है। नकारात्मक क्या रहेगा?
निजी परेशानियों से कामों में रुकावटें आ सकती हैं। घर के किसी बुजुर्गों के स्वास्थ्य को लेकर चिंता रहेगी। डॉक्टर के पास भी जाना पड़ सकता है। साथ ही किसी अशुभ समाचार के भी मिलने से कुछ मन उदास रहेगा। व्यवसाय में आप अपने व्यवसाय से संबंधित प्रतिद्वंदियों से अपनी कोई भी योजना शेयर ना करें, नहीं तो आपके काम का फायदा कोई और उठा लेगा। नौकरा पेश नौकरी पेशा लोग भी अपने फाइल और डॉक्यूमेंट्स को बहुत अधिक संभाल कर रखें, वरना किसी मुसीबत में आप पड़ सकते हैं। प्रेम संबंधों में पारिवारिक सदस्यों के बीच उचित सामंजस्य बना रहेगा। प्रेम संबंध के भी विवाह में परिणत होने के योग बन रहे हैं। स्वास्थ्य में त्वचा संबंधी या बाल झड़ने जैसी समस्या से परेशान होना पड़ सकता है। आयुर्वेदिक इलाज उपयुक्त रहेगा। और भाग्यशाली रंग आपका ऑरेंज है और भाग्यशाली अंक आठ है। अब आगे बात करते हैं हम वृश्चिक राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर ना या से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? दिन सुखद व्यतीत होगा। किसी शुभ चिंतक की प्रेरणा और आशीर्वाद से आपका कोई उद्देश्य, विशेष उद्देश्य पूरा होने की संभावना है। मानसिक सुकून और शांति भी मिलेगी। घर के किसी विवाह योग्य सदस्य के लिए उचित रिश्ता भी आ सकता है। आगे ने, नेगेटिव क्या रहेगा? अन्य कार्यभार की वजह से आपके व्यक्तिगत कार्य में रुकावट रुकावट अभी आ सकती है, इसीलिए व्यवस्थित दिनचर्या रखें। कुछ समय बच्चों के साथ भी व्यतीत करें तथा उनकी समस्याओं को सुलझाने में योगदान दें। रुपए पैसे के मामले सावधानी से निपटाएं। व्यवसाय में व्यवसायिक गतिविधियों में सुधार होगा। मेहनत के अनुरूप उचित परिणाम भी मिलेंगे। कमीशन, बीमा, शेयर्स आदि से संबंधित व्यवसाय में फायदा होगा। नौकरी पेशा लोगों को अपनी इच्छा के विपरीत कोई ऑफिशियल यात्रा का ऑर्डर मिल सकता है। प्रेम संबंधों में, वैवाहिक संबंधों में मधुरता रहेगी। लव पार्टनर के साथ भी संबंधों में नज़दीकियां बढ़ेंगी। स्वास्थ्य में, स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही की वजह से कमजोरी और थकान महसूस हो सकती है। काम के साथ साथ उचित आराम भी लेना जरूरी है। आपका भाग्यशाली रंग ऑरेंज है और भाग्यशाली अंक पाँच है। अब आगे हम बात करते हैं धन राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर धा, ये, फा, भा से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? धनराशि वालों के लिए आज पिछले कुछ समय से चल रहे तनाव से आज राहत मिलेगी। रचनात्मक कार्यों में दिलचस्पी बढ़ेगी। समाज सेवी संस्था के साथ जुड़ने का मौका मिल सकता है। आय का कोई रुका हुआ स्रोत शुरू हो सकता है। विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में लग लगा रहेगा। नेगेटिव क्या रहेगा धनराशि वालों के लिए? व्यर्थ की गतिविधियों से खुद को दूर रखें। किसी अनजान व्यक्ति से मुलाकात परेशानी का कारण बनेगी। अचानक ही किसी मित्र के साथ संबंध खराब होने से मन व्यवस्थ व्यथित रहेगा। धैर्य और संयम बनाए रखना जरूरी है। विद्यार्थी पढ़ाई पर ध्यान दें। व्यवसाय कार्य क्षेत्र में नई योजनाएं बनेंगी, उन पर बेहतरीन तरीके से अमल भी होगा। हालांकि मेहनत और व्यस्तता की भी अधिकता रहेगी। नौकरी में कोई महत्वपूर्ण कार्यभार मिलेगा जो कि आपकी तरक्की के लिए सहायक रहेगा। प्रेम संबंधों में, दाम्पत्य जीवन में भी अधिक नज़दीकियां बढ़ेंगी। घर में भी सुखद माहौल रहेगा। विपरीत लिंगी व्यक्तियों के साथ ज़्यादा मेलजोल बढ़ाना मान सम्मान की हानि पहुंचाएगा। स्वास्थ्य में आपके लिए क्या रहेगा आज? स्वास्थ्य मानसिक तनाव न लें, वरना माइग्रेन अथवा एंजाइटी की समस्या बढ़ सकती है और अपना खान पान सुधारना जरूरी है। भाग्यशाली रंग आपका सफ़ेद है और भाग्यशाली अंक आपका दो है। अब आगे बात करते हैं मकर राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर भो, जा, खा, घा से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? समय अनुकूल है। आपको ऐसा महसूस होगा कि शायद देवीय शक्ति का आशीर्वाद प्राप्त हो रहा है। ज़्यादा लाभ की संभावना नहीं है, परंतु आप अपना बजट संतुलित रखने में सक्षम रहेंगे। अपनी कार्य क्षमता पर भरोसा रहेगा। नकारात्मक क्या रहेगा मकर राशि वालों के लिए? आय के साधन बढ़ने के साथ साथ खर्चों की भी स्थिति रहेगी, जिसकी वजह से आर्थिक स्थिति को संभाल कर रखना होगा। अतः बजट बनाकर चलना जरूरी है। साथ ही क्रोध और ईगो पर भी नियंत्रण रखें तो परिस्थितियां अनुकूल बनी रहेंगी। व्यवसाय में, व्यवसाय संबंधी गतिविधियों में आंतरिक व्यवस्था और तथा कार्य प्रणाली में कुछ बदलाव लाने की जरूरत है। आप इनमें सफल भी रहेंगे। आपकी योग्यता व काबिलियत खुलकर लोगों के सामने आएगी। जनसंपर्क आपके लिए आर्थिक रूप से फायदेमंद साबित होंगे। प्रेम संबंधों में, दाम्पत्य और व्यवसायिक जीवन में बेहतर तालमेल बनाकर चलेंगे, जिससे परिस्थितियां अनुकूल बनी रहेंगी और बेहतर वातावरण रहेगा। आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा? रक्तचाप संबंधी दिक्कत उत्पन्न हो सकती है, इसलिए दिमाग पर ज़्यादा जोर ना दें और समय-समय पर आराम भी लेते रहें। आपका भाग्यशाली अंक रंग बैंगनी है और भाग्यशाली अंक सात है। अब आगे बात करते हैं हम कुंभ राशि वालों के जिनके नाम का पहला अक्षर गु, सा सा सा, दा से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? समय भाग्यवर्धक बना हुआ है। बाहरी गतिविधियों में भी ध्यान दें, इससे महत्वपूर्ण लोगों के साथ संपर्क बनेंगे जो कि आपके लिए फायदेमंद साबित होंगे। अपनी दिनचर्या में कुछ सकारात्मक बदलाव लाने के लिए आत्ममनन और आत्मचिंतन जरूर करें। आपके लिए आज नेगेटिव क्या रहेगा? नकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों से निश्चित दूरी बनाकर रखना ही उचित है। आय के साधन भी बढ़ेंगे, परंतु साथ में खर्चों की भी अधिकता बनी रहेगी। किसी भी तनावपूर्ण स्थिति में परेशान होने की बजाय हल ढूंढना चाहिए। व्यवसाय में व्यवसायिक मामलों में कुछ व्यवधान आने की चिंता रहेगी। कर्मचारी तथा स्टाफ के सहयोग से व्यवस्था उचित बनी रहेगी। नौकरी में फाइल अथवा पेपर वर्क को पूरा करने के लिए ओवर टाइम करना पड़ सकता है। तनाव में आकर उच्च अधिकारियों से संबंध खराब ना करें। प्रेम संबंधों में पति पत्नी आपसी संबंधों में उचित सामंजस्य बनाकर रखें। प्रेम संबंधों में समय और ऊर्जा नष्ट ना करें। स्वास्थ्य कुछ समय खुद के लिए भी जरूर निकालें, वरना सेहत पर तनाव और थकान का असर पड़ सकता है। आपका भाग्यशाली रंग हरा है और भाग्यशाली अंक तीन है। अब आगे हम बात करते हैं मीन राशि वालों के के बारे में, जिनके नाम का आकर अक्षर दी, चा, छा, धा, था से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा मीन राशि वालों के लिए? आज कुछ खास लोगों से मुलाकात हो सकती है। आत्मविश्वास और मनोबल की मदद से आप नई उपलब्धि हासिल कर सकते हैं। आप अपने लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए प्रयासरत रहेंगे। नकारात्मक क्या रहेगा ये भी ध्यान रखें कि जल्दबाजी और भावनाओं में आकर कोई फैसला तुरंत ना लें, अन्यथा कुछ गलतियां गलत गलतफहमियां हो सकती हैं। फाइनेंस संबंधी गतिविधियों में किसी पर भी भरोसा करने के बजाय अपने निर्णय को प्राथमिकता दें। व्यवसाय में मार्केटिंग और मीडिया संबंधित गतिविधियों के लिए अच्छा समय है। दूर दराज क्षेत्र से कोई महत्वपूर्ण संपर्क स्थापित होंगे। अच्छे आर्डर मिलने की संभावना है। आप इसमें माहौल शांतिपूर्ण रहेगा। प्रेम संबंधों में पारिवारिक माहौल सुख शांतिपूर्ण रहेगा। प्रेम प्रसंगों को विवाह में परिणत होने से योग बन रहे हुए हैं। स्वास्थ्य में क्या रहेगा? स्वास्थ्य अत्यधिक कारोबार की वजह से थोड़ा मानसिक और शारीरिक तनाव महसूस कर सकते हैं। आपका कुछ समय योगा, व्यायाम आदि के लिए भी जरूर निकालें। आपका भाग्यशाली रंग आसमानी है और भाग्यशाली अंक आपका जो है एक है। राधे राधे।
शनिवार के दिन क्या खाकर बाहर जाना चाहिए? शनिवार के दिन उड़द या अदरक खाकर जाना चाहिए। शनिवार को क्या खाकर घर से बाहर निकलना चाहिए? शनिवार को शुभ काम पर जा रहे हैं तो अदरक या घी खाकर निकलने से कामयाबी मिलेगी। घर से क्या खाकर निकलने से मिलेगी हर कार्य में सफलता। शुभ कार्यों पर जाने से पहले घर से दही चीनी खाकर निकलें। कहते हैं कि इससे आपको हर महत्वपूर्ण कार्य में सफलता मिलेगी। शनिवार को कौन सी दिशा में जाना नहीं चाहिए? ज्योतिष शास्त्र के नियम के अनुसार शनिवार को पूर्व दिशा में यात्रा करने पर दिशाशूल लगता है। दिशाशूल का अर्थ है संबंधित दिशा में बाधा और कष्ट प्राप्त होना। इसीलिए शनिवार को पूर्व दिशा में यात्रा नहीं करनी चाहिए। शनिवार के दिन क्या नहीं करना चाहिए? शराब और मांसाहार का सेवन न करें। शनिवार के दिन शराब और मांसाहार का सेवन करने से बचें, क्योंकि यह आपके जीवन में समस्याओं को आमंत्रित करेगा। इसके अतिरिक्त जिन जातकों की कुंडली में शनि अशुभ होता है, उनके लिए इसे नकारात्मक रूप से देखा जाता है। शनिवार को कौन सा व्रत होता है? शनिवार का दिन शनि को समर्पित होता है। शनिदेव हर व्यक्ति को उसके कर्मों के हिसाब से फल देते हैं, इसलिए उन्हें कर्म फलदाता भी कहा जाता है। शनि को प्रसन्न करने के लिए लोग उनकी पूजा, व्रत व उपासना करते हैं। शनि के साढ़े साती और शनि दोष से मुक्ति के लिए शनिवार का व्रत रखना और पूरे विधि विधान से पूजा पाठ करना उत्तम माना गया है। शनिवार के दिन उपवास में क्या खाना चाहिए? आर्थिक तंगी से निजात पाने के लिए शनिवार के दिन विधि पूर्वक भगवान शनिदेव की पूजा करें। व्रत में अन्न का सेवन नहीं करना चाहिए। शनि देव को धूप, फूल, फल और काले तिल अर्पित करने चाहिए। शनि देव को पूजा के दौरान मंत्रों का जाप करें और आरती करें। इस व्रत के पारायण में खिचड़ी और काली उड़द की दाल का सेवन करना चाहिए। शनिवार को कैसे कपड़े पहनने चाहिए? शनिवार के दिन काले कपड़े पहनने से स्वास्थ्य सही होता है, क्योंकि शनि और सेहत का काफ़ी गहरा संबंध है। शनिवार को काले कपड़े पहनने से शनिदेव तेज बुद्धि का आशीर्वाद देते हैं। शनिवार के दिन कौन से देवता की पूजा होती है? शनिवार शनिदेव को समर्पित है। शनिवार इस दिन हनुमान जी की पूजा भी करना उत्तम माना जाता है। शनिदेव न्याय करता है, ये व्यक्ति को उसके कर्म के अनुसार फल देते हैं।
शनिदेव को प्रसाद में क्या चढ़ाना चाहिए? भगवान शनिदेव के भोग में तिल, गुड़, खिचड़ी, काले तिल से बनी चीज़ें और गुलाब जामुन का भोग लगाना चाहिए। इस बात का विशेष ध्यान रहे कि भोग सात्विक और शुद्ध हो। धार्मिक मान्यता के अनुसार इन चीज़ों का भोग लगाने से शनिदेव प्रसन्न होते हैं और इंसान की कुंडली से शनि दोष, साढ़े साती और ढैया का बुरा प्रभाव कम होता है। शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए कौन से मंत्र का जाप करना चाहिए, कौन सा मंत्र पढ़ना चाहिए? शनिदेव का महामंत्र ओम नीलांजन सभाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छायामार्तंड संभूतम नमामि शनिचरम। दोबारा से बोलता हूँ, ओम नीलांजल सभाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छाया मार्तंड संभूतम तम नमामि शनिचरम। इस मंत्र का आप शनिवार वाले दिन जाप करें। और आगे शनि देव को प्रसन्न करने का मंत्र और भी है, ओम शनिचराय नमः। इस आप छोटे मंत्र का, बीज मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। शनि की कृपा पाने के लिए क्या करना चाहिए? शनि देव की कृपा पाना चाहते हैं तो मांस और मदिरा का सेवन न करें। शनि देव के दिन, शनिवार के दिन सरसों के तेल का दीपक जरूर जलाएं। दिया हमेशा शाम के समय बरगद के पेड़ के नीचे जलाएं और सुबह के समय पीपल के पेड़ के नीचे जलाएं। शनिवार के दिन काली गाय की सेवा करना अति उत्तम माना गया है। इस दिन काली गाय को रोटी खा करके आप रोटी खाएं, मतलब गाय को रोटी खिलाने के बाद ही आप रोटी खाएं। शनिदेव को क्या क्या चढ़ाना चाहिए, चढ़ाया जाता है। शनिदेव को सरसों या तिल्ली का तेल ही चढ़ाएं, क्योंकि शनिदेव को जब पीड़ा हुई थी तो हनुमान जी ने यही तेल लगाया था। ध्यान रहे कि जब भी आप शनिदेव पर तेल चढ़ाएं तो आपकी नज़रें उनके चरणों पर होनी चाहिए। ऐसा इसीलिए क्योंकि कहा जाता है कि शनिदेव से आंखें नहीं मिलानी चाहिए। शनिवार को कौन सी दाल दान करनी चाहिए? शनिवार के दिन काली उड़द की दाल का दान करना शुभ माना जाता है, लेकिन इस दिन काली दाल नहीं खरीदना चाहिए। शनिवार के टोटके क्या हैं? शनिवार के दिन शनि यंत्र की पूजा की जाए तो इससे शनिदेव की कृपा बरसती है। शनिदेव के बुरे प्रभाव को शांत करने के लिए शनिवार के दिन शनि यंत्र की पूजा करें, मांसाहार का त्याग करें और अपने सामर्थ्य अनुसार गरीबों को दान करें। इस दिन काली गाय को उड़द की दाल या तिल खिलाएं।
शनिदेव को कौन सी मिठाई पसंद है? शनिदेव को गुड़ का भोग लगाना भी अति उत्तम माना जाता है। माना जाता है कि गुड़ का भोग लगाने से शनिदेव जल्द प्रसन्न होते हैं और भक्तों को अपना आशीर्वाद देते हैं। शनिवार के दिन शनिदेव को गुलाब जामुन या मीठी पूड़ी का भोग लगाना बहुत ही शुभ माना जाता है। शनिवार के दिन कौन सा काम नहीं करना चाहिए? शनिवार के दिन भूल कर भी किसी कमज़ोर या मजबूर व्यक्ति मजबूर व्यक्ति का अपमान या दिन दिल नहीं दुखाना चाहिए। शनिवार के दिन ऐसा करने पर शनिदेव की दृष्टि में आप पाप के भागीदार हो सकते हैं और शनिदेव ऐसे व्यक्ति को घोर दंड देते हैं। शनिवार के दिन बाल बाल काटना या नाखून काटना भी वर्जित होता है। ऐसा करने से शनिदेव नाराज हो जाते हैं। ये रही शनिदेव की कुछ उपलब्धियाँ। दर्शकों, हम आपको प्रतिदिन राशिफल के साथ साथ हर वार से संबंधित उपाय, पूजा पाठ के बातें हम नियमित रूप से बताते रहेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको आने वाली राशिफल का या कोई अच्छी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। मैं विदा लेता हूँ। राधे राधे, जय श्री राधे।